वेलकम दोस्तों आपका स्वागत है डेली हेल्थ केर में एक गिलास रोज पीएं अधरक और गाजर का जूस और देखें फायदे लेकिन दोस्तों उससे पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को और क्लिक कीजिए बेल आइकन पर हमारे वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेर भी कर सकते हैं तो दोस्तों आईए जानते हैं कि क्या फायदे होते हैं अधरक और गाजर का जूस पीने से दोस्तों आजकल लोग खुद को फिट रखने के लिए इंटरनेट पर धेर सारी रेसिपीज ढूनते हैं जिसमें से जूस या स्मूदी की रेसिपी नंबर वन पर होती हैं तो आप भी पी सकते हैं अधरक और गाजर का जूस जिससे आपको मिलेगी गठिया, मधुमे और जो हमारी सेहत के लिए फाइदेमंद हैं तो दोस्तों देर किस बात की आज से ही ये जूस पीना शुरू करें इसके लिए आपको चार गाजर की जरूरत है एक इंच अधरक और एक नीमू सेंधा नमक अपने स्वात के अनुसार आप इसमें आड़ कर सकते हैं सबसे पहले अधरक और गाजर को छील कर साफ कर ले अब गाजर का जूस निकाले और अधरक का भी जूस निकाले गाजर के जूस के साथ अधरक के जूस को मिक्स कर ले इसमें आप आधा नीमू निचोड़े और चुटकी भर सेंधा नमक और दालचीनी पाउडर मिक्स करें इसे रोजा को बढ़ाता है अधरक में एंटी ऑक्सिदेंस होते हैं जो शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा को बढ़ा कर गंदगी को बाहर निकालते हैं गाजर का जूस पीने से तवचा से दाग धब्दे मुहासे पिग्मेंटेशन जाया मिट जाती हैं और कैंसर का खत्रा नहीं होता क्योंक चैंसर और पैंक्रियाटिक कैंसर में भी जूस फायदएमन्द है अधरक और गाजर दोनुं ही हमारे दिल के लिए भी फायदएमन्द हैं तो अगर किसी कोभी दिल की बिमारी है तो वh भी ये जूस पी सकते हैं वो लोग जिन्हें मदुमे या उसके होने की आशंका है उन लाजर का जूस इस जूस को तुरंद बनाकर पी लेना चाहिए क्योंकि देर तक रखने से इसमें से पोशक तत्व खत्म होने लगते हैं अगर आप चाहें तो इस जूस में एक हरा सेब भी डाल सकते हैं तो दोस्तों इस जूस का इस्तमाल करें और हमें भी बताएं कि आपको इसका कितना लाब मिल रहा है हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपकी राय और सुझाव लिखकर आप हमसे शेयर कर सकते हैं जुड़े रहें डेली हेल्थ केर के साथ लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करें